नमस्कार दोस्तों, अपराजिता का फूल तो आप सभी ने देखा होगा, लेकिन इसके औषधीय गुण आप नहीं जानते होंगे। नीले रंग का ये फूल देखने में बहुत सुंदर होता है, लेकिन आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि आयुर्वेद में कई परेशानियों को दूर करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अपराजिता के बारे में, लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक पर। चलिए आप जानिए अपराजिता के बारे में। इसका बॉटनिकल नेम क्लाइटोरिया टर्नेशिया है। भारत में इसका उत्पादन सबसे ज्यादा किया जाता है। टाइप टू डायबिटीज की समस्या से ग्रसित लोगों के लिए अपराजिता किसी भी वरदान से कम नहीं। इसके चाय पीने से शरीर में शुगर की मात्रा को काफी हद तक कंट्रोल किया जा सकता है। सांस संबंधी समस्याओं जैसे कि अस्थमा, कफ, जुकाम में अपराजिता का इस्तेमाल करना फायदेमंद हो सकता है। मुख्य रूप से रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जब सूजन आ जाती है, उसे सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। इस समस्या के समाधान के लिए अपराजिता का सेवन किया जा सकता है। इसमें पाया जाने वाला एंटी माइक्रोबियल गुण विशेष रूप से लाभकारी माना जाता है। माइग्रेन की समस्या होने पर सर में बेहद दर्द रहता है, लेकिन आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि ये औषधीय पौधा माइग्रेन की समस्या में भी राहत पहुंचा सकता है। साथ ही साथ इसके सेवन से पेट संबंधी परेशानी भी दूर रहती है। पेट से जुड़ी विभिन्न समस्याओं को दूर करने के लिए अपराजिता को विशेष रूप से फायदेमंद माना जाता है। इसके सेवन से अपच, कब्ज, गैस आदि की दिक्कतों के साथ ही बवासीर की समस्या को भी कम किया जा सकता है। इसमें पाया जाने वाला माइल्ड लैक्सेटिव गुण इन समस्याओं को दूर करने में प्रभावी है। दोस्तों, किसी भी व्यक्ति की उम्र क्या है, जेंडर क्या है और उसे क्या परेशानी है, उसके अनुसार ही अपराजिता की खुराक ली जाती है। इसीलिए इसके सेवन से पहले किसी भी आयुर्वेदिक डॉक्टर से सलाह जरूर ले और उसके बाद ही इसका सेवन करें। साथ ही इसके सेवन से पहले कुछ बातों का भी विशेष तौर पर ध्यान रखें। गर्भवती महिलाओं को अपराजिता का सेवन बिना डॉक्टरी परामर्श के नहीं करना चाहिए। स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसका सेवन बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं करना चाहिए। अगर आपको लीवर की परेशानी है तो पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें, उसके बाद ही अपराजिता का इस्तेमाल करें। वहीं किडनी से जुड़ी समस्या होने पर भी अपराजिता का सेवन डॉक्टरी सलाह के बाद ही किया जा सकता है। अगर आपको किसी भी आयुर्वेदिक दवा से एलर्जी है तो इसका सेवन बिल्कुल ना करें। वहीं डायबिटीज और ब्लड प्रेशर की दवाओं का अगर आप सेवन कर रहे हैं तो अपराजिता का सेवन उनके साथ करना नुकसानदेह हो सकता है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हमने बात की अपराजिता की। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। अगर आप कुछ ऐसे ही औषधि पौधों के बारे में हमसे जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट कर बता सकते हैं। आज इस वीडियो में इतना ही। खुश रहें, तंदुरुस्त रहें। नमस्कार।